नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 6 सितंबर मंगलवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। कांग्रेस के पूर्व प्रदेशाध्यक्ष और राजस्थान के डिप्टी सीएम रहे सचिन पायलट के जन्मदिन के बहाने उनके समर्थकों ने मंगलवार को जयपुर में शक्ति प्रदर्शन किया। कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव की घोषणा होने के बाद बीते करीब 10 दिन से पायलट गुट अधिक एग्रेसिव दिख रहा है। समर्थक विधायक दावा कर रहे हैं कि सचिन को सीएम बनाने की मांग में कई विरोधी गुट के सदस्य भी अब उनके साथ हैं। आज जयपुर के सिविल लाइंस में जुटे हजारों समर्थक व कांग्रेस कार्यकर्ताओं के अलावा अब तक 21 मंत्री विधायक पायलट के जन्मदिन की बधाई देने पहुंचे। इनमें तीन मंत्री और सात गहलोत समर्थक भी हैं। वहीं बाड़ी धौलपुर से विधायक गिरिराज मलिंगा भी पायलट से मिलने पहुंचे। मलिंगा का आना सियासी तौर पर काफी अहम माना जा रहा है। राजस्थान भाजपा ने सत्ता के मिशन 2023 को हासिल करने के लिए सवा साल पहले से ही शतरंज की बिसात बिछानी शुरू कर दी है। केंद्रीय नेताओं के राजस्थान में दौरे शुरू हो गए हैं और अब अगले टारगेट की तैयारी है। जोधपुर में बीजेपी के कार्यकर्ता सम्मेलन और ओबीसी मोर्च की 8 से 10 सितंबर के बीच बैठकें होंगी, जिसमें पार्टी के अगले मिशन के अध्याय को लिखने की रणनीति तय होगी। राजस्थान भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया ने आज से शुरू होने वाली जन आशीष यात्रा स्थगित कर दी है। पूनिया ने यह यात्रा ओबीसी राष्ट्रीय मोर्चा की बैठक और संभाग सम्मेलन को देखते हुए स्थगित की है। ग्राम सेवा सहकारी समिति के चुनाव को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। इसी बीच शैक्षणिक योग्यता को लेकर चल रही उहापोह की स्थिति भी विभाग की ओर से स्पष्ट कर दी गई है। इस संबंध में 1 सितंबर को राजस्थान राज्य सहकारी निर्वाचन प्राधिकरण ने शैक्षणिक योग्यता को लेकर आदेश जारी कर दिए हैं। जारी आदेश के मुताबिक ग्राम सेवा सहकारी समितियों के संचालन मंडल का चुनाव लड़ने के लिए राजस्थान सहकारी सोसाइटी नियम में शैक्षणिक योग्यता आठवीं उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। जानकारी के अनुसार 2016 में पंचायत राज में चुनाव लड़ने वाले अभ्यर्थियों की शैक्षणिक योग्यता 10वीं पास निर्धारित की थी। इसका प्रदेश भर में जनप्रतिनिधियों ने विरोध जताया था। जोधपुर में रावण का चबूतरा मैदान को लेकर अब नया विवाद खड़ा हो गया है। मंगलवार को विवाद इतना बढ़ गया कि मामला नगर निगम तक पहुंच गया। यहां रैली और भजन संध्या दोनों को लेकर विवाद शुरू हो गया है। मंगलवार सुबह साढ़े दस बजे दोनों पक्षों की बैठक भी बुलाई गई, लेकिन सहमति नहीं बनी और दोपहर तीन बजे दूसरे दौर की बैठक बुलाई गई है। दरअसल 10 सितंबर को अमित शाह की सभा है, लेकिन इससे पहले यहां 7 तारीख को गणपति महोत्सव पर भजन संध्या है, जिसमें आरएलपी प्रमुख हनुमान बेनीवाल के मुख्य अतिथि हैं। इधर भाजपा रविवार को ही भूमि पूजन कर तैयारियां शुरू कर चुकी हैं।
जयपुर के मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय में प्रदर्शन के दौरान मंगलवार को कुलपति व स्टूडेंट्स आमने सामने हो गए। मामला इतना बढ़ गया कि पुलिस को हल्का बल प्रयोग कर छात्रों को खदेड़ना पड़ा। दरअसल दोनों संगठनों के कार्यकर्ता मंगलवार को यूनिवर्सिटी में प्रशासनिक भवन के बाहर प्रदर्शन कर रहे थे। इसी दौरान दोनों संगठन कुलपति को ज्ञापन देने अंदर जाने के लिए अड़ गए और हंगामा बढ़ गया। स्टूडेंट्स हाल ही जारी हुए result में गड़बड़ी का आरोप लगाकर उसे नए सिरे से जारी करने की मांग कर रहे हैं। पुलिस ने दो छात्र नेताओं को हिरासत में लिया है। वहीं बवाल के बाद यूनिवर्सिटी प्रशासन ने एक कमेटी बनाई है जो दो दिन में परिणामों पर जांच रिपोर्ट पेश करेगी। राजस्थान में बच्चे के पैदा होने से उसके पाँच साल तक होने तक पूरा हेल्थ रिकॉर्ड रखा जाएगा। यहां तक फैमिली का हेल्थ डेटा भी अपडेट रखा जाएगा। इसके लिए परिवार को एक स्टूडेंट को गोद दिया जाएगा जो पूरे परिवार का हेल्थ रिकॉर्ड को ट्रैक करेगा। दरअसल यह इनोवेशन किया गया है जोधपुर विश्वविद्यालय की ओर से। इसके तहत विश्वविद्यालय में एडमिशन लेते ही प्रत्येक स्टूडेंट को एक एक परिवार के स्वास्थ्य पर नजर रखने की जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। वे इस परिवार के प्रत्येक बच्चे सहित सभी के स्वास्थ्य पर पूरी नजर रखते हुए उन्हें सहायता उपलब्ध कराएंगे। शिक्षा विभाग के सीनियर सेकेंडरी स्कूल्स में एग्रीकल्चर विषय पढ़ाने के लिए लेक्चरर की भर्ती एक बार फिर अटक गई है। नियमों में पिछले दिनों फेरबदल किया गया, लेकिन भर्ती एजेंसी राजस्थान लोक सेवा आयोग अब शिक्षा विभाग के नए निर्देशों को मानने के लिए तैयार नहीं है। परिणाम ये है कि राज्य भर में हजारों की संख्या में एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स नौकरी की दौड़ से फिर बाहर हो गए हैं। एग्रीकल्चर में school लेक्चरर की भर्ती के लिए एग्रोनॉमी, हॉर्टिकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री में ग्रेजुएशन की बाध्यता है। इसके विपरीत एग्रीकल्चर में अन्य विषयों में ग्रेजुएशन करने वाले कैंडिडेट्स इस भर्ती से वंचित हो रहे थे। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ 8 सितंबर को अपने पैतृक गांव किठाना पहुंचेंगे। झुंझुनू में उपराष्ट्रपति धनखड़ के दौरे के मद्देनजर तैयारियां चल रही हैं। मंगलवार को गांव के हेलीपैड पर सुरक्षा जायजा लिया गया व सुरक्षा कर्मियों ने रिहर्सल किया। सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने किठाना के हेलीपैड पर सेना का हेलीकॉप्टर पहुंचा। सुरक्षा कर्मियों ने उपराष्ट्रपति के रुकने के सभी स्थानों को देखा। वहां सुरक्षा के नजरिए से सभी रास्तों पर रिहर्सल किया गया। गांव में school के खेल मैदान में हेलीपैड बनाया गया है। किठाना के प्रस्तावित दौरे की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। गायों में तेजी से फैल रहे लंपी वायरस ने जोधपुर सरस डेयरी के सारे समीकरण गड़बड़ा कर रख दिए हैं। दूध की आवक 40 से 45 प्रतिशत तक कम हो चुकी है। दूध की आवक कम होने के कारण जयपुर डेयरी ने दूध के दाम बढ़ा दिए हैं, लेकिन जोधपुर डेयरी फिलहाल दाम बढ़ाने नहीं जा रही है। इसके उलट जोधपुर डेयरी पशुपालकों को राहत प्रदान करने के लिए उनसे खरीदे जाने वाले दूध के दाम बढ़ाने पर विचार कर रही है। जोधपुर डेयरी के चेयरमैन रामलाल बिश्नोई का कहना है कि लंपी बीमारी के कारण बड़ी संख्या में गायों की मौत हो रही है। इसके बावजूद हम लोग फिलहाल दाम बढ़ाने के पक्षधर नहीं हैं।
राजस्थान में सितंबर के पहले सप्ताह मानसून कमजोर पड़ गया है, जिसके चलते कुछ जिलों में गर्मी जोर दिखा रही है। मौसम विभाग की माने तो 9 सितंबर से मौसम का मिजाज बदलेगा और राजस्थान में बारिश का दौर फिर से शुरू होगा। माना जा रहा है कि पूर्वी राजस्थान में 9 और पश्चिमी राजस्थान में 10 सितंबर से बारिश शुरू होगी। हालांकि बारिश का असर ज्यादा जिलों पर दिखाई नहीं देगा, लेकिन मानसून की रुकी हुई चाल फिर से शुरू हो सकेगी। माना जा रहा है कि 11 सितंबर से कुछ एक स्थानों पर भारी बारिश का दौर भी शुरू हो सकता है। पश्चिमी राजस्थान के गंगानगर व हनुमानगढ़ जिलों को छोड़कर अधिकांश भागों में अगले पांच दिनों के दौरान मौसम मुख्यतः शुष्क बना रहने का अनुमान है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।